हर्यों दोस्तो स्वागत है आपका फिर स्टेड़ी वाय लोधी सर के यूटूब चैनल में मैं किरपाल लोधी दोस्तो आज हम आपको बताने वाले हैं बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक गरत का जिसका नाम है घाती संकेतन बैग्यानिक संकेतन या दी गई संक्याओं को मानक रूप में लिखना दोस्तो कई वार क्या होता है कि कई दूरियां या कई मान इस प्रकार के होते हैं जो करोडों में या अरवों-करवों में जिनको लिखने क्या वसकता होती है जैसे खबूली दूरियां हम कहें या कई मान ऐसे होते हैं जैसे आणविक परमाणविक दूरियां है या आणवि चाह रहे हैं दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार बजट कर रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ मैं वेल आइकन पर भी क्लिक कर दें लाइक भी करते जाएं ठीक है दोस्तों यहां से निश्चत रूप से प्रस्न आता है चाहे वो पुलिस भर सबसे पहले बैग्यानेक संकेतन को हम कैसा लखते हैं दोस्तों बैग्यानेक संकेतन लखने का जो फार्मेट है यह होता है के गुणा 10 पर M की घात के रूप में हम लखते हैं मतलब 10 पर घात हमें निश्चत रूप से लगाना ही होगी और यह जो के का मान होता है यह होता है एक, दो, तीन, चार से लगा करके नो तक का कोई भी अंक केकी वैल्यू यहाँ पर हो सकता है केका मान कभी भी दो अंकों या तीन अंकों में नहीं हो सकता, निस्चत रूप से केका मान हमेशा एक अंक में ही होता है ठीक है? इसको लिखने का तरीका कैसा होता है? जैसे मान के चलो, यहाँ हम दूसरा कोस्टिम पहले बता दे रहे जैसे कह रहे हैं कि पचास को बैग्यानिक संकितन के रूप में किस प्रकार से लिखा जाएगा? तो हम क्या कर लेते हैं? पचास के बाद में सूनने लगा सकते, बिल्कुल लगा सकते, संसार की कोई भी संख्या लिखी है, कोई भी संख्या लिखी है जैसे पचास, तो दसमलो लगा के हम सूनने लगा सकते इसके मान पर कोई अंतर नहीं पड़ा, यह पचास के बताएंगे तो इसको हम लखेंगे 50 को 5 दो सुन ने गुणा 10 पर एक अंक खिसकाया है तो 10 पर कितने की घात एक की घात यहां हमने लगा दी उसी प्रकार सी कॉस्चन पहला था यदि कह रहा है कि 6 को बैग्यानक संकेतन या मानक संकेतन या गाती संकेतन के रूप में इसको लिख सकते थे हम 6 गुणा 10 सूननी की घात क्योंकि देखो सूननी की घात यह आप जानते हो संसार का कोई भी अंखो यदि उस पर सूननी की घात है तो इसकी वैल्यू कितनी होती है एक होती है ठीक है यह नियम है इसको आप यात कर लें घातांगों की नियमों में हम भी आणगे पता आगे तो देखो यह बन गया कि एक ग्णा 10 पे एम की घात के फार्मेट में तो ये गाती संकीतन में लिखिया हुआए हमारा 5 चोधि 5 दसमालौ 5 लेखा है तो गुणा दस्पे एक अंक एदी खिसकाया है तो 1 कि घाद, जीतने उंक खिसकाया उतने कि reper उतने किखा कितने की गात कितने की गात कितने एंग खिषका यहां लगा था यह दुख से रिवर्स भी आपको करके बताएंगे कि यदि कोई बैग्यानक संकीतन गहती संकीतन के रूप में कोई स लिखी है, तो हम उसे सादमा रूप में कैसे लिख सकते हैं? अब दोस्तो हम एक प्रसõl और देख लेते हैं. पांचमा seeking है, इसमें हमें लिखना है 4, 00, viv, 6, गाति संकितन में तो अब यहां सुन न लगा देंगे अब हम कितने आंग खिसका रहे हैं देखो चार जूर अज़िधी यह 00 होते स्टुडेंट्स केवल यह 400 होते तो हम चार के बाद दसमलो भी नहीं लगाते ठीक है केवल चार ही लिखा रहने देती लेकिन यदि बीच में जीरो जीरो रहे हो लास्ट में कोई संक्या हो तो हम इसे पूरा लिखते हैं चार समलो सुन सुन पांच शे क्यों लिखते हैं पूरा क्योंकि जब हमें से रिवर्स कर रहे होंगे तो ये मिलना चाहिए अब यहां कुणा दोस्तो ये संक्या कोई लिखी है तो सबसे पहले हम दसमलो लगा कर जीरो रख लेते हैं अब यहां चार लिखा हमने और देखो यदि दाएं तरफ जीरो जीरो रहे तो यह हमें दसमलो लगा कर इस परकार के सुनने की जरूरत नहीं होती अब तो कि बल चार ही लिखा रहन ठीक है स्ट्रेंट्स इसी परकार से हम आगे देखते हैं यह संक्या लिखी है तो यहां भी हम क्या कर लेंगे सबसे पहले दसमलो लगा के सूनने रख लेंगे अब एक अंक बाद ही हमें दसमलो चाहिए है मतलब बारा के बाद नहीं लगा सकते हैं एक के बाद लगाएंग यहां लगबग 12,530 यह लेकिन यहां जीरो नहीं है तो हमें पूरा लिखना होता है लगब 3,630 अगया देखते हैं अगला क्वक्षचन है कह रहे हैं सूर्य के प्रकास की चाल तीनलाक किलो मीटर प्रती सेकंड है इसे घहती संकितन या वैगानक संकितन की रूप में लिखिए यह यह पिर वो कहेंगे के मानक रूप में इसे लिखिए तो आप इसको कैसा कर सक किलोमिटर रखे ऋजरूर लाग दस लाग एक हैई 10,000 स्वाहिए और किलोमिटर हैना उइल्टा है ग किलोमिटर सिक्ड़ के हम दौन तुम गदेन अब ध हम जब इसे लॉख रहे होगे तो यह सकत है जो नहीं में लिख सकते हैं आप संपर डपेंड करता है इस तसमलोग को आपने कितनी तरफ यह मतलब कितने अंक बाइं और किस काया एक दो तीन चार पांच अंक तो दस पे कितने की खात लगा हो गया पांच की है हमारा आंसर होगा तीन गुणा दस पे पांच की खात तो मां 84,000 किलो मीटर लगवा गए इसे बैक जानक संकितन के रूप में लिखिए तो सबसे पहले तो हम यहां दसमलोग लगा कि क्या लगा देंगे जीरो लगा देंगे बस अब लिख देंगे तीन दसमलोग आट चार यदि दायें तरफ जीरो हो तो इनको हमें छोड़ देना है गभड़ा दसमलो कितने हैं किस का यहां एक दो तीन चार पांच अंग किस का यह तो 10 पे कितने ही गात 5 की गात माने 3.8 4 गुना 10 to the power 5 यह हमारा आंसर होगा अब स्टुडेंट्स हम देख लेते हैं कि यदि decimal format में दिया है यह देखो यहां पूरे के पूरे question जो हमने यह व क्या है वो ट्रिक है आप एक ट्रिक लिखन दारी बादा आ रहे तो यह अ हुँ गात पह किस तरह किस तरह व्योर में और किस काते हूँ तो दत रह्या ata भी अब हमने जो पिछले सब प्रस्न कीए हैं, उन में सब दसमलों को हम दाइं और किसका रहे थे, तो धन का चिन आ रहा था, अब हम दाइं और किसका आएंगे तो रन का चिन आएगा, देखो कैसे, इन प्रस्नों से आप समझ जाओगे, इसको बेक दियाने के संकेतन में लिखन है, तो यहां हम लिखेंगे, छे के बाद दसमलों लगाएंगे, छे दसमलों पांच, गोड़ा दस पे कितने की घात हमें लगाना है, अब इस दसमलों को अपन किस तरफ किसका रहे, दाइं तरफ, तो दस पे जो घाता आएगी स्टुएंट्स, वो रनातमक होगी, रनकी हो इसको देख लेते हैं, लिखा है सून इसमलो, सून, दू, तीन, छार, पांच, इसको जब लेख रहे होगे, तो दो दसमलों, तीन, चार, पांच, गणा, दस पे कितने की घात लगा होगे, लिखुँए, एक, डू, दू, दू के बाद लगा दıया, दू किसका यहां कितने तो आप यहां चाहो तो सूनने लगा सकते हो कोई इस पर नहीं पढ़ने वाला है तो इसको आप कैसा लिख रहा होगी इसको लिख रहा होगी आप यह कुछ नहीं है 3.4 गुणा 10 पे कितने की घात एक अंक किसका या तो कितने की घात रिनेक की घात मतलब 3.4 गुणा 10 to the power minus 1 यह 10 inverse यह इसका आंसर हो रहा हो इसी परकार से जब हम सूने समलो 2 को बैग्यानिक संकेतन या घाती संकेतन के फार्मेट में लिख रहे होंगे तो इसको हम लिखेंगे 2 दिसमलो चाहो तो सूने लगा दो नहीं तो 2 गुणा 10 पे कितने की घात आपने इस दिसमलो को कितने की घात एक अंक किसका या तो कितने की घात यहां कितने की घात आ जाएगी स्ट्वेंट्स ठीक है इसी परकार 5 मा को स्चन को देखते हैं इसको जब हम लिख रहा होंगे तो 6 के बाद कुछ है नहीं वो 10 पे कितने की घात दिसमलो को 1,2,3,4,5,6,7 अंक खिसकाया आपने तो 7 अंक 1,2,3,4,5,6,7 अंक 6 के बाद लगा है तो कितने की घात यहां साथ की घात यह हमारा अंसर आ रहा होगा ठीक है या हम कहें इसको देख लेते हैं छटमा को स्चन क गुड़ान 10 पे 10 पे दसमलो कितने किसकाया एक,2,3,4,5 अंक खिसकाया तो 10 पे कितने की घात रहा है तो इसको यहां सून दसमलो मानके चलो लिखे हैं तो हम लिखेंगे 3 दसमलो लेकर सून बीच में और उसके बाद डिजिट है तो हम यह पूरा लिखना होता है तीन दसमलो सून पाँच छे गड़ा, 10 पर कितने की घात दसमलो को हमने यहां था तीन के बाद लगाए एक अंक किसकाया दाइन तरफ खिसकाया तो इरनेक की घात यह आ गया इसको जब हम दसमा को स्चन को हल कर रहा होंगे तो क्या आ रहा होगा पाँच दसमलो चार, सून तीन दो देखो ताइं तरफ सुन सुन है को यंग नहीं है एक से बड़ा तो हम छोड़ सकते हैं ठीक है लेकिन यहां कोई अंग होता तो हम पूरा लगते जैसे हमने सुन के बाद में तीन दो थे और तो हमने पूरा लगा गुणा 10 to the power कितने अंखिस काया एक अंखिस काया त दस पे कितने गहात स्टुडेंट्स यहां कितने की घाता रहे होगी दस पे रनेक की घाता रहे होगी तो यह हमने आपको बता दिया क्या कि दी गई संख्यां को घाती संकेतन या वेग्याने संकेतन के रूप में कैसे लगते हैं अब यदि आपको कभी इस प्रकार के कॉस् सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें लाइक कर दें अपने दोस्तों के साथ मैं सेर भी करें दोस्तों आगे देखते हैं इसी का reverse मुखलब क्या है पहले reverse सीखने के पहले आपको एक चीज इसमें सीखना होगी और वो क्या है वो हम यहां आपको बताया दे रहा है डारीक्ट भाग करने की मैफ़ध क्या होती है सबसे पहले तो आप इसको देखलो डारेक्ट भाग कैसे होते है जैसे कहीं दोस्तों लिखा है दो तीन और यहां है कितना सो उपर की संख्या जधी छोटी है और इये भाग करने की यही ही भी दिये लेकिन यह method कब लगेगी जब उपर की संख्या में सा नीचे से चोटी हो और नीचे सूनने सूनने हो जब हम सो से तेज में भाग कर रहे होंगे तो सो चूँकि सो बड़ी संख्या है तेज चोटी है भाग जाए गया नहीं तो सून दसमलो लगा के और हम क्या करेंगे दसमलो लगा के सूनने हम बड़ाते जाएंगे तो अब इस प्रकार के भाग कैसे MARK कर लिए करें जयसे हम दो सूनने है तो में कि नहीं कर ल spent कर लिए और तन तरफ üzsy कर लिए जैसे यहां तीन लिख थिक दियाए हैम तूल्फिस नहीं तो कम्तलब आंसर ख होता सूनने दा समलनों और कितने 0 हैं एक दो तीन चार पांच तो आप 5 प्लेज़ ड्रा करो एक दो तीन चार पांच और लास्टर से लेखना करो यहां पांच आएंगी हैं आच्छे आएंगे हो मां की प्लेस पर जिरो रख दो मतलब यह डारेक्ट भाग हो गया सूनने सुननट चह पाँच इसका answer आ गया यहां हम कई एक गई 2,4 यहां कुछ गई इस टाइप से होता ठीक है इस टाइप से होता कितने भी यहां shell डारेक्ट वाग करने की बिदी हम आपको यह बता रहा हैं, तो यह आएगा सून निगन लो, एक, दो, तीन, चार, पांप, छे, साथ, साथ, सूने, साथ प्लेश डा करो, दो, तीन, चार, पांप, छे, साथ, सूने, डा करो, लास्ट से लिखना चालो करो, यहाँ 8 आएगा, यहाँ 2 आएगा, बहां की प्लेश पे क्या डाल दो, जीरो डाल दो, यह डारेक्ट वाग निकाल आता है, तो इसी मेथड को प्यूप करके, हम इस प्रकार के प्रसनों को आसानी से हल कर पा रहे होंगे, तो देखते हैं, यह प्रसन के फार्मेट में है, अब यह प्रसन इस अब कैसे बदलती, दसमलोग के जस्ट नीचे हमने हमें मानना होता है, एक और दाईं तरफ जतने अंके लिखे होते हैं, उतने मानना होते हैं, हमें क्या सून रखना होते हैं, तो यह दसमलोग अब हमारा हट गया, यह कोस्चन हमारा वन गया, अन्ठानवे, गुणा, दस कितने की घात, साथ की घात, और बटे कितने आगा, यहां पर दस आगा, जब हम इससे सिंप्लिफाइग कर रहे होंगे, तो यहां मिलेगा अन्ठानवे, गुणा, दस पे यदि साथ की घात है, तो यह तो आप घातों के नियम से हल कर लो, आधार समान है, तो भाग में घात गटनी है, साथ में से एक है, दस पे छे की घात, मिलेगी और अन्ठानवे के बाद छे सुने रख तो, या फिर हम ऐसा ही कर सकते हैं, अन्ठानवे, उन्हों दस पे साथ की घात है, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे और साथ, साथ टाइम हमने क्या कर लिया, दस का गु एक, तो, तीन, चार, पांच, छे, यहाँ पर क्या डाल दो, सून डाल दो, मतलब यह क्या हो गया, यह बैग्यानिक संकेतन से हमने साथना रूप में लिख दिया, और देखो, यदि आप इसका बैग्यानिक संकेतन बना रहे होते, तो दसमलो सून न लगाते, और लिखते नो दसमलो वाठ गुणा, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, सात बार किसका, दसमलो, कहां, बाइन तरब तो दस पे, सात की गात, ठीक स्टुएंट्स, तो यह हमारा आंसर होगा, अन्ठानमे के बाद, छे सून, इसी प्रकार से इसको देखते हैं, साधना रूप में कैसे होता है, यदि एक्स पे रणेम की गात होती है, यदि इसको हमें धन में बनाना है, तो एक बटे एक्स पे कर दें, तो धनेम की गात हो जाती है, ठीक है, यह पावर काई की हो जाती है, यदि गात को, मतलब अंस को हर और हर को अंस में लिख दिया जाया, तो घातों के सिंब एक बटे यहां दस पर दस की घात मतलब दस का कितने टाइम गुणा दस बार गुणा तो आप दस सूनने लगा होगे तीन चार पाँप छे साथ आठ नो दस और अभी हमने आपको जिस प्रकार से भाग बताये था कि जब आप इतनी बड़ी संख्या का एक में भाग कर रहे हो तो यह हमारा इसका ऐंसर होगा यह साधन परकार से में इसको देख लейते हैं इसको कैसा लग सकते चार उना दसाइब आ पांच की गात कि यदि इसको एक के बटे लिख दिया जाया तो चैने उद्धन पांच की घात हो जाएगी ल्वह जब हम हम इसे सिम्पछार रहे हों इड़ल कर रहा होंगे, तो यहां रहोगा, सुन तो आया कहीं, दसम लो, सुन लेंगे लो, एक दो, तीन, चार, पाँच, तो पांच प्लिश डा करो, तीन, चार, पांच, लास्ट में, चार लेखो, बांच की, स्टाहल पर क्या डाल दो, जीरो डाल दो, यह हमारा क्या आंसर आरोगा ठीक क्स्टेंट्स तो यह कॉस्चन टाइप 3 का कॉस्चन number 2 यह में happy comment box में लिए वताया इसका आंसर क्या होगा ऑर एक कोस्टन आप और हमें लिखके बताएं कौन सा बताएं चलो ये छटमा आप हमें लिखके बताएं पांचमा हम आपको बता दे रहे हैं कि पांचमे कांज को हम सामाने रूप में कैसे लिखेंगे तो इसको हम लिखेंगे 6 गुणा कैसा लिखेंगे इसको पांचमा को हम लि छे साथ ठीक है तो यह जाएगा छे वटी एक दो तीन चार पांच छे साथ और जब इतने का आप छे में भाग कर रहे होंगे तो सुन भाग तो जाएगा नहीं तो सुन फिर आप दसमलों लगा के एक एक सुन बढ़ाते जाएंगे तो हमने आपको क्या तरीके बता है एक दो तीन चार पांच छे साथ सूननों की संक अगिन की उतने प्लेज ड्रा करो तीन चार पांच छे साथ ठीक है लास्ट में आप कितना लिखो यह चे लिखो मां की फ्लेज पे क्या डाल दो जीरो डाल दो यह हमारा आंसर आ रहा होगा तुट्ट्ट्स आप यह कोस्चन नमबर सेक्स जो है यह अब हमें कमेंट बाक्स में लिख के बताएं कि इसके साथ अमरू क्या रहेगा यदि आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो फ्लीज लाइक से और सब्सक्राइब करें धन्यवाद